हेलो आप सभी का स्वागा देखो ने वीडियो में और जैसे-जैसे आई-पेल का जो ऑक्षन है बड़ा ऑक्षन वह पास आ रहा है तो उसके पहली बहुत सरे जो टीम्स है वह अपना सजेशन्स दे रही है आई-पेल ऑफिशल्स को कि बाई ऐसा होना चीए ऐसा हमें करने द है अभी क्या तीन होने से सजेशन्स दी अपने आई-पेल ऑफिशल्स को आये जाने की कोश्चित करेंगे तो पहले यहाँ पर बताया गया है कि मेगा ओक्षन ओनली वन्स इन फायर जी हाँ यह जो फ्रैंचार उनका कहना है कि आप जो भी मेगा ओक्षन करते हो तो अभी क यहाँ तो यहाँ पर जो फ्रैंचार उनका करने चाहिए और तो और तो और यहाँ पर राइट टू मैच कर जी हां आर्टियम मता हम सकोत है कि अगर हमारा टीम का प्लेयर है हमने जाने दिया औक्षन में कोई दूसरी टीम उसको खरिती है तो हमारे बास वह आर्टियम कार्ड रहेगा कि राइट टू मैच कार्ड यूज करके वो प्लेयर जितने भाव में दूसरी क्लब ने खरीदा है तो वह हम अपने अपने तो अगर इसका मतलब है कि छे तो आप लोग प्लियर्स रिटेंग करोंगे चार से छे और आठ आप लोग आठ आप लोग वाड़िस है यह अपना आठीम कार्ट यूज करेंगे तो लगबग लगबग बारा से चाउदा अब चाउदा मेंबर्स आपके से मिलेंगे अभी अगर आप देखो कि यह अगर एक चीज में अगरी करूंगा कि हाँ तो कैसे है कि तीम भी सोच सके ना कि चलो टीके पाथ सल के बस हमारा टाइम है तो हम अच्छे से कर सके तो वह एक चीज है विकाज़ आप टीम बना तो इ तो तीन साल में बदली हो जाती है तो मतलत अपने उसका तो पाथ सल दे होगे तो गया चलो टीके हमने मैनत किये तो पाथ सल तक वह रहेगी एक और चीज आपर अगर आगर आप बात करोगे चार से छे प्लियर्ग करने दीजे चार या तीम करने दीजे लेकिन जो आठ आप यूज़ करो प्लस आप आठ आठ आटीम आप्शन आप यूज़ कर सकते हैं इसका मतलब बारा से चौदा प्लियर्ग कैस रहेंगे तो इसका मतलब ही क्या होगा मेंगा ओक्षन मेंगा मतलब थो कि पुरी टीम अदली बंदी हो जाती है जो मेन कोर तीन से चार्ड प् discussion आया है देखते कि अभी क्या होता है आपको ज़रू बताना भाई आप लोग क्या कहना है यह तीनों टॉपिक्स को और जो तीनों ने